नमस्ते फ्रेंड, मैं Savita Agarwal cooking with Savita में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी को मैगी नूडल्स को उबाल कर Chatpati Vegetable Maggi किस तरह बनाते हैं यह बताने वाली हूँ। तो आइए देखते हैं मैगी नूडल्स को उबाल कर Chatpati Vegetable Maggi किस तरह बनाते हैं यह देखने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है यह देखते हैं। तो देखिए, मैगी नूडल्स को उबाल कर चटपटी मैगी बनाने के लिए हमें इन इन चीज़ों की आवश्यकता है। आवश्यकता अनुसार इस तरह पानी में उबाले हुए मैगी नूडल्स, आधा कप तेल, आवश्यकता अनुसार सूखी हुई आखी लाल मिर्ची, स्वादानुसार लाल मिर्ची पाउडर, आधा कप या स्वादानुसार बारीक कट की हुई हरी मिर्ची, आधा कप बारीक कट किए हुए हरे पत्तों वाले प्याज, आधा कप बारीक कट की हुई हरी शिमला मिर्ची, स्वादानुसार नमक, आधा कप बारीक कट किया हुआ प्याज, आधा कप बारीक कट किए हुए ऑरेंज कलर के गाजर, मैगी पैकेट में से निकले हुए मैगी मसाला पैकेट। तो आइए देखते हैं मैगी नूडल्स को उबाल कर चटपटी मैगी किस तरह बनाते हैं यह देखते हैं। मैगी नूडल्स को उबाल कर चटपटी मैगी बनाने के लिए सबसे पहले मैगी नूडल्स को पानी में डालकर किस तरह उबालते हैं यह देखते हैं। मैगी नूडल्स को पानी में डालकर उबालने के लिए हमें इन इन चीज़ों की आवश्यकता है। आवश्यकता अनुसार मैगी के पैकेट, एक चम्मच नमक, एक चम्मच तेल, आवश्यकता अनुसार पानी। लेकिन ध्यान रखना, एक मैगी पैकेट में के नूडल्स उबालने के लिए एक छोटा चम्मच नमक और एक छोटा चम्मच तेल लेना। तो आइए सबसे पहले मैगी नूडल्स को पानी में डालकर किस तरह उबालते हैं यह देखते हैं। सबसे पहले भगोने में आवश्यकता अनुसार पानी ले लीजिए। अब पानी लिए हुए इस भगोने को गैस पर तेज आंच पर भगोने का थोड़ा पानी गर्म होने के लिए रख दीजिए। तो आइए अब गैस पर भगोने में रखा हुआ पानी गर्म हो रहा है इतना मैगी पैकेट में से मैगी नूडल्स को और मसाले वाले पैकेट को इस तरह निकाल कर एक प्लेट में अलग कर दीजिए। तो आइए अब देखते हैं गैस पर भगोने में रखा हुआ पानी गर्म हो चुका क्या यह देखते हैं। तो देखिए गैस पर भगोने में रखा हुआ पानी गर्म हो चुका है। अब इस गर्म पानी में निकाले हुए मैगी नूडल्स को डाल दीजिए। मैगी नूडल्स को पानी में डालने के बाद इस तरह एक कड़छी के सहायता से सभी लिए हुए मैगी नूडल्स को इस तरह हिलाकर पानी में अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब पानी में डाले हुए मैगी नूडल्स को इस तरह कड़छी के सहायता से हिलाकर पानी में अच्छे से मिक्स करने के बाद इस मैगी नूडल्स में पानी में लिए हुए नमक को और तेल को डाल दीजिए। पानी वाले मैगी नूडल्स में नमक और तेल डालने के बाद 10 से 15 मिनट के लिए मीडियम आंच पर मैगी नूडल्स को थोड़ा नरम होने तक उबाल कर तैयार कर लीजिए। अगर आपने मेरे Cooking With Savita इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और पास ही में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे मेरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी।
तो देखिए 15 से 20 मिनट बाद इस तरह मैगी नूडल्स पानी में अच्छे से उबल कर अच्छे से नरम होकर रच कर तैयार हो चुके हैं। अब गैस की आंच बंद कर दीजिए। तो आइए अब छलनी में डालकर पानी में उबाले हुए इस मैगी नूडल्स को पानी से अलग कर देते हैं। सबसे पहले इस तरह एक स्टील वाली छलनी ले लीजिए और लिए हुए छलनी को एक भगोने पर रख दीजिए। छलनी को भगोने पर रखने के बाद इस लिए हुए छलनी में उबाले हुए मैगी नूडल्स को डाल दीजिए। अब इस मैगी नूडल्स में थोड़ा ठंडा पानी डाल दीजिए, जिससे मैगी नूडल्स एक दूसरे को चिपकेंगे नहीं। तो देखिए, इस तरह मैगी नूडल्स अच्छे से उबल कर तैयार हो चुके हैं। अब इस मैगी नूडल्स में का पानी निकलने के लिए दो मिनट के लिए इस छलनी को साइड में रख दीजिए। तो आइए अब दो मिनट बाद इस तरह उबाले हुए मैगी नूडल्स में का पानी निकाल कर तैयार किए हुए इस उबले हुए मैगी नूडल्स से चटपटी मैगी किस तरह बनाते हैं यह देखते हैं। उबले हुए मैगी नूडल्स से चटपटी मैगी बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई ले लीजिए और लिए हुए कढ़ाई को गैस पर धीमी आंच पर कढ़ाई गरम करने के लिए रख दीजिए। जैसे ही गैस पर रखी हुई कढ़ाई थोड़ी गर्म हो जाए तब इस गरम कढ़ाई में तेल डाल दीजिए और तेल को थोड़ा गर्म होने दीजिए। जैसे ही कढ़ाई में का तेल गर्म हो जाए तब इस गरम तेल में ली हुई सूखी लाल मिर्ची और बारीक कट की हरी मिर्ची डाल दीजिए। अब तेल में डाली हुई सूखी लाल मिर्ची और बारीक कट की हुई हरी मिर्ची को दो मिनट के लिए तेल में अच्छे से भून कर तैयार कर लीजिए। तेल में डाली हुई सूखी लाल मिर्ची और बारीक कट की हुई हरी मिर्ची दो मिनट के बाद अच्छे से भून कर तैयार हो जाने के बाद जैसे ही तेल में डाली हुई अक्खी लाल मिर्ची और बारीक हरी मिर्ची अच्छे से भून कर तैयार हो जाए तब इस भुने हुए आखी लाल मिर्ची और हरी मिर्ची में बारीक कट किए हुए प्याज के पीसेस को डाल दीजिए। अब तेल में डाले हुए इस बारीक कट किए हुए प्याज को दो मिनट के लिए धीमे आंच पर तेल में अच्छे से भून कर तैयार कर लीजिए। जैसे ही दो मिनट बाद तेल में डाला हुआ प्याज अच्छे से भून कर तैयार हो जाए तब इस भुने हुए प्याज में बारीक कट की हुई शिमला मिर्ची और बारीक कट किए हुए ऑरेंज कलर के गाजर को डाल दीजिए। अब भुने हुए प्याज में बारीक कट की हुई शिमला मिर्ची और गाजर डालने के बाद शिमला मिर्ची और गाजर और प्याज को दो मिनट के लिए धीमी आंच पर अच्छे से भून कर तैयार कर लीजिए। जैसे ही तेल में डाला हुआ प्याज, बारीक कट की हुई शिमला मिर्ची और बारीक कट किए हुए गाजर अच्छे से भून कर तैयार हो जाए तब इस भुने हुए सब्जी में पानी में उबाल कर तैयार किए हुए इस मैगी नूडल्स को डाल दीजिए। भुने हुए सब्जी में उबले हुए मैगी नूडल्स डालने के बाद उबले हुए मैगी नूडल्स को भुने हुए सब्जी में अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मैगी नूडल्स को पानी में उबाल कर चटपटी मैगी बनाने के इस रेसिपी के वीडियो को आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए, जिससे मेरे इस चैनल को आगे बढ़ाने में आपका सपोर्ट मिलेगा।
उबले हुए मैगी नूडल्स को भुनी हुई सब्ज़ी में अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इस तरह उबले हुए मैगी नूडल्स में मिक्स की हुई सब्ज़ी में इस मैगी नूडल्स में स्वादानुसार नमक, लाल मिर्ची पाउडर और मैगी पैकेट में से निकाले हुए मैगी मसाले को डाल दीजिए। लेकिन ध्यान रखना, एक मैगी पैकेट में लिए हुए एक मैगी नूडल्स में एक मसाला पैकेट डाल दीजिए। और चटपटी मैगी बनाते वक्त मैगी नूडल्स में नमक थोड़ा कम ही डालना, क्योंकि मैगी नूडल्स उबालते वक्त मैगी नूडल्स में नमक डाल चुके हैं। अब डाले हुए इन सभी मसालों को भुनी हुई सब्ज़ी और उबले हुए मैगी नूडल्स में इस तरह अच्छे से इन सभी मसालों को मिक्स कर लीजिए। जैसे ही डाले हुए सभी मसाले इस तरह उबले हुए मैगी नूडल्स में अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद इस तरह मसालों के साथ मिक्स किए हुए इस मैगी नूडल्स में लिए हुए दो चम्मच सफ़ेद विनेगर को डाल दीजिए। दो चम्मच सफ़ेद विनेगर डालने के बाद सब्ज़ी के साथ मिक्स किए हुए इस मैगी नूडल्स को विनेगर के साथ इस तरह अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो देखिए, इस तरह मैगी नूडल्स को पानी में उबाल कर Chatpati Vegetable Maggi बनकर तैयार हो चुकी है। अब इस तरह बनाए हुए Chatpati Vegetable Maggi को एक प्लेट में निकाल कर अलग कर दीजिए। पानी में उबाल कर इस तरह बनाए हुए Chatpati Vegetable Maggi के इस रेसिपी के वीडियो को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और इस तरह बनाए हुए Chatpati Vegetable Maggi के बारे में अपना अनुभव नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए और मेरी दूसरी रेसिपी के वीडियोस को भी ज़रूर देख लीजिए, जिससे मेरे इस चैनल को आगे बढ़ाने में आपका सपोर्ट मिलेगा। तो मिलते हैं अगली एक और नई रेसिपी के साथ। मैगी नूडल्स को पानी में उबालकर Chatpati Vegetable Maggi बनाने के इस रेसिपी के वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you.